अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम exercise 2.3 स्टार्ट करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है उसको समझ ले तो मतलब एक्सरसाइज सोल्व करने में हमें आसानी होगी। स्टूडेंट, जब भी हम रियल नंबर को हम एक हमारे पास फॉर एग्जांपल एक रियल नंबर है उसको हम इस फॉर्म में लिखते, फॉर एग्जांपल इसके अंदर ए और यहाँ पर मैं एन लिख लेता हूँ। एन का मतलब यहाँ पर कुछ भी आ सकता है, two three four five six seven, और इसके अंदर एक नंबर है। फॉर एग्जांपल रियल नंबर को मैं इस फॉर्म में लिख लेता हूँ तो ये अंडर रूट को स्टूडेंट, ये अंडर रूट को मैं क्या कहूँगा, रेडिकल। ये अंडर रूट मेरे पास रेडिकल फॉर्म है स्टूडेंट, रेडिकल फॉर्म। इस अंडर रूट को मैं क्या कहूँगा, रेडिकल कहूँगा, रेडिकल। और इस अंडर रूट के अंदर जो भी स्टूडेंट हमारे पास मौजूद है, फॉर एग्जांपल इसके अंदर फाइव है तो ये फाइव मेरे पास क्या है, ये रेडिकेंट है, रेडिकेंट, रेडिकेंट। तो स्टूडेंट ये रेडिकेंट है मेरे पास। तो अंडर, खाली अंडर रूट को मैं, खाली रूट को मैं रेडिकल कहूँगा और रूट के अंदर जो भी है, फॉर एग्जांपल एक ही जगह वन टू थ्री जो भी हो तो उसको मैं रेडिकेंट बोलूँगा। स्टूडेंट बढ़ते हैं एक्सरसाइज की तरफ। Exercise 2.3 राइट डाउन। अच्छा स्टूडेंट, अगर हम बात कर ले इंडेक्स की, एक कॉन्सेप्ट दूसरा भी है इंडेक्स। ये खाली अंडर रूट स्क्वायर रूट है स्टूडेंट। यहाँ पर फॉर एग्जांपल इसके अंदर जो भी हो, फॉर एग्जांपल इसके अंदर सिक्स है तो ये सिक्स मेरे पास रेडिकेंट है, रेडिकेंट। अच्छा स्टूडेंट, अगर मेरे पास स्क्वायर रूट हो, खाली स्क्वायर रूट होता है तो यहाँ पर इसकी वैल्यू टू होती है, यहाँ पर इसकी वैल्यू टू होती है। फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास इस तरह की हो थ्री, तो ये तो ज़ाहिर है थ्री है हमें दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ पर फोर हो तो स्टूडेंट दिखाई दे रहा है यहाँ पर फोर है। लेकिन अगर यहाँ पर अंडर रूट में स्टूडेंट कुछ भी ना हो तो याद रखिए उसकी यहाँ पर वैल्यू क्या होगी, टू होगी। अगर टेन है फिर भी हमें दिखाई दे रहा है कि टेन है, लेकिन अगर खाली अंडर रूट गिवन हो हमारे पास तो यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या होगी, टू होगी। तो यहाँ पर जो भी फॉर एग्जांपल ये टू, तो ये टू मेरे पास क्या है, ये मेरे पास इंडेक्स है। स्टूडेंट इसको मैं क्या नाम देता हूँ, इंडेक्स। यहाँ पर थ्री है तो ये थ्री यहाँ पर इंडेक्स हुआ। अच्छा स्टूडेंट, अगर मैं इस तरह लिख लेता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं इस तरह लिख लेता हूँ फाइव और टेन, तो ये टेन मेरे पास क्या है स्टूडेंट, टेन मेरे पास क्या है, ये मेरे पास स्टूडेंट रेडिकेंट है, रेडिकेंट है। और अगर मैं इस फाइव की बात करूँ तो ये फाइव मेरे पास इंडेक्स है, फाइव मेरे पास इंडेक्स और टेन मेरे पास रेडिकेंट। स्टूडेंट अगर मैं इस तरह लिख लूँ थ्री इंटू सिक्स, तो ये सिक्स मेरे पास रेडिकेंट है, रेडिकेंट है और ये थ्री मेरे पास इंडेक्स है। स्टूडेंट याद रखिए अगर मेरे पास इस तरह हो अंडर रूट ए, तो ये ए मेरे पास क्या होगा स्टूडेंट, और रेडिकेंट होगा, रेडिकेंट होगा। और यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो मैंने आप लोगों को स्टूडेंट बताया हुआ था कि यहाँ पर कुछ भी ना हो तो इसका मतलब यहाँ पर टू मौजूद है, तो टू इसका क्या होगा स्टूडेंट, इंडेक्स होगा। तो स्टूडेंट बढ़ते एक्सरसाइज की सोल्यूशन की तरफ। एक्सरसाइज 2.3 Question 1 में क्या है, हमें क्या, हमें क्या कह रहे हैं कि क्या सोल्व कर ले, write down the index and radicand of each of the following expression. हमारे पास मुख्तलिफ एक्सप्रेशन क्यों नहीं, हमें क्या कह रहे हैं कि इसका जो है वो रेडिकेंट और इंडेक्स मालूम कर ले। तो स्टूडेंट पार्ट फर्स्ट को अगर हम सोल्व करना चाहे, पार्ट फर्स्ट हमारे पास क्या है स्टूडेंट, हमारे पास है under root eleven divide by y. बढ़ते सोल्यूशन की तरफ। स्टूडेंट मैंने आप लोगों को बताया हुआ था कि अंडर रूट के अंदर जो भी मौजूद होगा तो वो क्या कहलाएगा, रेडिकेंट कहलाएगा। अंडर रूट के अंदर जो भी हमारे पास मौजूद है वो क्या कहलाएगा, रेडिकेंट। तो स्टूडेंट यहाँ पर हमारे पास रेडिकेंट क्या है, रेडिकेंट हमारे पास 11 डिवाइड बाय वाई, मतलब जो भी अंदर हो एक ही जगह आप 11 बाय वाई है तो हमारे पास रेडिकेंट क्या है, 11 बाय वाई। स्टूडेंट इंडेक्स क्या है देख ले, ज़रा रिवाइंड कर ले, मैंने क्या बताया हुआ था आप लोगों को कि अगर अंडर रूट में यहाँ पर कुछ भी ना हो तो इसका मतलब क्या है कि टू मौजूद है। तो इंडेक्स हमारे पास क्या हुआ, टू, इंडेक्स हमारे पास टू हो गया। स्टूडेंट बढ़ते सेकंड पार्ट की तरफ। सेकंड पार्ट में हमारे पास क्या है, सेकंड पार्ट है हमारे पास under root thirteen divide by three x और थ्री, सेकंड पार्ट। स्टूडेंट ये हमारे पास सेकंड है, पार्ट सेकंड। तो स्टूडेंट हमें पूछ रहे हैं कि इसमें इंडेक्स क्या है और रेडिकेंट क्या है। तो स्टूडेंट रेडिकेंट हमारे पास क्या है, radicand thirteen divide by three x है। अच्छा स्टूडेंट ये हमारे पास इंडेक्स हमारे पास क्या है, इंडेक्स अगर हम देख ले, इंडेक्स हमारे पास स्टूडेंट जहाँ ये जहाँ पर भी मौजूद हो, मतलब यहाँ पर जो डिजिट भी मौजूद होगा वो हमारे पास क्या होगा, इंडेक्स होगा। अगर कुछ भी ना हो तो इसका मतलब है कि यहाँ पर टू मौजूद है, तो यहाँ पर इंडेक्स में टू लिख ले। अगर थर्ड पार्ट की बात करें स्टूडेंट, थर्ड पार्ट हमारे पास क्या है, Under root A B square और फाइव। स्टूडेंट तो रेडिकंट रेडिकंट हमारे पास ये ये सब अंडर रूट के अंदर जो भी होता है वो हमारे पास रेडिकंट और इंडेक्स हमारे पास क्या होगा? फाइव होगा। तो स्टूडेंट इसी तरह question number first two point three में जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट था वो सोल्व हो गया।